हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Dipankar, welcome to photography tips Hindi. और इस वीडियो में हम कंपेयर करेंगे Nikon A F P D X seventy two three hundred M M F four point five to six point three E D V R lens के साथ Nikon A F seventy two three hundred M M F four to five point six G lens को। तो दोस्तों ये वीडियो देखने के बाद अगर आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ एक लाइक कर देना, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे और भी ऐसे वीडियो बनाने में मोटिवेट करता है। और अगर आप इस चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो चलिए दोस्तों पहले दोनों लेंस का स्पेसिफिकेशन देख लेते हैं। तो अगर यहाँ पे A F P seventy two three hundred M M lens की बात करें तो यहाँ पे ए एफ पी का मतलब auto focus with pulse motor, और ये Nikon का नया लेंस है। और ये A F P lens Nikon का ए एफ लेंस से और भी ज़्यादा स्मूथ और भी ज़्यादा फास्ट और और भी ज़्यादा साइलेंट होता है। और इस लेंस में ऑलरेडी डी एक्स मेंशन्ड है, तो इसका मतलब ये लेंस स्पेशली बनाया गया है Nikon का डी एक्स या क्रॉप सेंसर DSLR के लिए। तो यहाँ पे seventy to three hundred M M का मतलब है इसका मिनिमम फोकल लेंथ है सेवेंटी एम एम और मैक्सिमम फोकल लेंथ है थ्री हंड्रेड एम एम। तो मैं यहाँ पे जूम का थोड़ा आइडिया आपको दे देता हूँ। तो दोस्तों इस वक्त आप जो सीन देख रहे हैं वो seventy to three hundred M M A F P lens का सेवेंटी एम एम का व्यू है। इसके बाद मैंने जूम किया वन हंड्रेड एम एम में, इसके बाद मैंने जूम किया वन थर्टी फाइव एम एम में, इसके बाद टू हंड्रेड एम एम में और फाइनली थ्री हंड्रेड एम एम में। तो आप ये देख के जूम का थोड़ा बहुत अंदाज़ा लगा सकते हैं। यहाँ पे F four point five to six point three का मतलब इसका मिनिमम फोकल लेंथ यानी कि सेवेंटी एम एम में आपको जो मैक्सिमम एपर्चर मिलेगा वो है फोर पॉइंट फाइव, और इसका मैक्सिमम फोकल लेंथ यानी कि थ्री हंड्रेड एम एम में आपको जो मैक्सिमम एपर्चर मिलेगा वो है सिक्स पॉइंट थ्री। और यहाँ पे जी का मतलब इस लेंस में कोई मैनुअल एपर्चर कंट्रोल रिंग नहीं है। यहाँ पे ईडी का मतलब इस लेंस के साथ आपको मिलता है एक्स्ट्रा लो डिस्पर्शन ग्लास, जो कि लाइट की क्रोमेटिक एबर्शन को रिड्यूस करता है और आपको बेटर शार्पनेस या पिक्चर क्वालिटी देता है। और यहाँ पे VR का मतलब Nikon का वाइब्रेशन रिडक्शन, यानी कि इस लेंस के साथ आपको वाइब्रेशन रिडक्शन मिलता है, जो कि आपका इमेज को या व्यू को लाइव व्यू मोड में और भी ज़्यादा स्टेबिलाईज और भी ज़्यादा शेक फ्री करता है। यहाँ पे दूसरी तरफ अगर A F seventy two three hundred M M lens की बात करें तो यहाँ पे ए एफ का मतलब ऑटो फोकस, यानी कि ये लेंस ऑटो फोकस कर पाएगा अपने कैमरा के बॉडी के मदद से। और यहाँ पे seventy to three hundred M M का मतलब सेम ही है, इसका मिनिमम फोकल लेंथ है सेवेंटी एम एम और मैक्सिमम फोकल लेंथ है थ्री हंड्रेड एम एम। और यहाँ पे F four to five point six का मतलब भी सेम है, यहाँ पे जो मिनिमम फोकल लेंथ में आपको जो मैक्सिमम एपर्चर मिलेगा वो है फोर, और यहाँ पे मैक्सिमम फोकल लेंथ में आपको जो मैक्सिमम एपर्चर मिलेगा वो है फाइव पॉइंट सिक्स। और यहाँ पे जी का मतलब है इस लेंस में भी आपको कोई मैनुअल एपर्चर कंट्रोल रिंग देखने को नहीं मिलेगा।
अगर यहाँ पे दोनों लेंस का कॉम्पेटिबिलिटी की बात करें तो यहाँ पे Nikon का जो 70 to 300 mm AF lens है, ये Nikon का DX और FX दोनों बॉडी पे ही काम करेगा, मगर इस लेंस में कोई इनबिल्ट ऑटोफोकस मोटर नहीं है। तो ये लेंस Nikon का जिस बॉडी में इनबिल्ट ऑटोफोकस मोटर है उस बॉडी के साथ ऑटोफोकस कर पाएगा। और यहाँ पे Nikon का 3000 सीरीज और 5000 सीरीज में इनबिल्ट ऑटोफोकस मोटर नहीं होता है, तो Nikon का इस बॉडी के साथ ये लेंस काम तो करेगा मगर यहाँ पे ऑटोफोकस काम नहीं करेगा। और यहाँ पे DX बॉडी में आपको जो एक्चुअल फील्ड ऑफ व्यू मिलेगा वो 70 टू 300 mm नहीं मिलेगा, वो आपको 105 mm टू 455 mm का मिलेगा। और यहाँ पे दूसरी तरफ जो AF-P 70 to 300 mm lens है वो लेंस स्पेशली बनाया गया है DX बॉडी के लिए, मगर यहाँ पे दोस्तों ये लेंस सारे DX बॉडी पे काम नहीं करता है। यहाँ पे जो 2013 से भी पहले रिलीज हुआ Nikon का DSLR है उस कैमरा में ये लेंस काम नहीं करता है। और यहाँ पे कुछ कुछ DSLR में आपको लेटेस्ट फर्मवेयर अपडेट भी ज़रूरी है इस लेंस को सपोर्ट कराने के लिए। अगर यहाँ पे दोनों लेंस का प्राइस पॉइंट की बात करें तो यहाँ पे जो AF seventy to three hundred mm है वो Nikon का चीपेस्ट टेलीफोटो लेंस है और वो आपको 5000 से 7000 के अंदर मिल जाएगा। और अगर आप यहाँ पे AF-P seventy to three hundred mm lens की बात करें तो यहाँ पे ये लेंस आपको 15 से 17,000 के अंदर मिल जाएगा। तो मैंने दोनों लेंस का अमेजोन लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिए है, अगर आप चाहे तो वहाँ पे जाके खरीद सकते हैं। अगर यहाँ पे दोनों लेंस का मैक्सिमम और मिनिमम एपर्चर की बात करें तो यहाँ पे जो AF-P seventy to three hundred mm lens है उसका मैक्सिमम एपर्चर है 4.5 और वो आपको मिलेगा मिनिमम फोकल लेंथ में यानी कि 70 mm में। और यहाँ पे जो इसका मिनिमम एपर्चर है वो आपको 22 मिलेगा। और दूसरी तरफ यहाँ पे AF seventy three hundred mm का जो मैक्सिमम एपर्चर है वो है 4 और यहाँ पे आपको जो मिनिमम एपर्चर मिलेगा वो आपको 45 मिलेगा। अगर यहाँ पे दोनों लेंस का फिल्टर डायमीटर की बात करें तो यहाँ पे जो AF seventy to three hundred mm है इसका फिल्टर डायमीटर है 62 mm डाया और यहाँ पे AF-P seventy to three hundred mm का जो थ्रेड डायमीटर है वो आपको 58 mm डायमीटर का फिल्टर यहाँ पे लगेगा। और यहाँ पे AF seventy to three hundred mm lens के साथ आपको फ्री में लेंस हुड मिल जाता है, मगर AF-P seventy to three hundred mm के साथ आपको कोई फ्री में लेंस हुड नहीं मिलता है। अगर यहाँ पे Nikon का 70 to 300 mm AF lens की बात करें तो यहाँ पे आपको मिलता है एक जूम रिंग और ऊपर यहाँ पे आपको मिलता है एक मैनुअल फोकस रिंग। और यहाँ पे 70 to 300 mm AF-P lens में भी आपको मिलता है ये जूम रिंग, यहाँ पे आपको मिलता है मैनुअल फोकस रिंग। Nikon का AF-P lens में VR ऑन ऑफ और auto focus manual focus switch button हटाया दिया गया है और अगर आप चाहे तो आप इसको कैमरा के बॉडी से कंट्रोल कर सकते हैं।
अगर यहाँ पे दोनों लेंस का ऑटो फोकस क्वालिटी की बात किया जाए तो यहाँ पे जो Nikon का A F P seventy two three hundred M M lens है, इसका auto focus A F seventy two three hundred M M lens से बहुत ही बहुत ही बढ़िया आपको मिलता है, क्योंकि यहाँ पे A F P seventy two three hundred M M lens में आपको स्टेपर मोटर मिलता है और ये लेंस बहुत ही साइलेंट, बहुत ही फास्ट और बहुत ही स्मूथ ऑटो फोकस करता है। और अगर यहाँ पे A F seventy two three hundred M M lens की बात करें तो ये लेंस ऑटो फोकस करता है कैमरा के बॉडी के मदद से, तो इसलिए ये ऑटो फोकस करने के टाइम बहुत ही ज़्यादा हंट करता है और ऑटो फोकस भी उतना स्मूथ नहीं है। और यहाँ पे A F seventy two three hundred M M lens में थ्री हंड्रेड एम एम में आपको उतना बढ़िया ऑटो फोकस नहीं मिलेगा। अगर यहाँ पे मैनुअल फोकस की बात करें तो यहाँ पे जो मैनुअल फोकस कंट्रोल रिंग है वो ज़्यादा स्मूथ है ए एफ पी लेंस में। यहाँ पे आपको A F P seventy two three hundred M M lens के साथ we are मिलता है, तो इसलिए आपको यहाँ पे और भी बेहतर और भी स्मूथ वीडियो क्वालिटी का एक्सपीरियंस मिलता है। और यहाँ पे फुल जूम करके यानी कि थ्री हंड्रेड एम एम में या स्लो शटर स्पीड में थोड़ा सा भी हाथ हिलने पे इमेज ब्लर नहीं होता है। अगर यहाँ पे A F seventy two three hundred M M lens की बात करें तो यहाँ पे आपको कोई we are नहीं मिलता है, तो इसलिए थ्री हंड्रेड एम एम में यानी कि फुल जूम करके या स्लो शटर स्पीड में आपको ब्लरी इमेज मिल सकता है। अगर यहाँ पे दोनों लेंस का बिल्ड क्वालिटी की बात किया जाए तो यहाँ पे दोनों लेंस ही हार्ड प्लास्टिक से बना हुआ है। हालांकि यहाँ पे ए एफ पी का जो बिल्ड क्वालिटी है वो मुझे ज़्यादा अच्छा लगा। दोनों लेंस का zoom ring rubber plus plastic से बना हुआ है और यहाँ पे दोनों लेंस का जो माउंट है वो दोनों लेंस में आपको प्लास्टिक माउंट देखने को मिलता है। यहाँ पे अगर दोनों लेंस का साइज या कॉम्पैक्टनेस की बात करें तो यहाँ पे दोनों लेंस का साइज लगभग सेम है, मगर यहाँ पे जो A F P seventy two three hundred M M lens है वो थोड़ा सा लाइट वेट है। तो यहाँ पे A F P seventy two three hundred M M lens का जो वेट है वो अप्रॉक्स आपको फोर हंड्रेड ग्राम्स मिलेगा और यहाँ पे A F seventy two three hundred M M lens का जो वेट है वो फोर ट्वेंटी सिक्स ग्राम का मिलेगा। यहाँ पे अगर दोनों लेंस का पिक्चर क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पे Nikon का A F P seventy two three hundred M M lens के साथ आपको मिलता है ई डी यानी कि एक्स्ट्रा लो डिस्पर्शन ग्लास, और ये ग्लास लाइट की क्रोमेटिक एबर्शन को रिड्यूस करता है और आपको और भी ज़्यादा शार्प और बेटर इमेज देता है। और यहाँ पे Nikon का A F seventy two three hundred M M lens में आपको मिलता है एस आई सी यानी कि Nikon का सुपर इंटीग्रेटेड कोटिंग। तो यहाँ पे अगर पिक्चर क्वालिटी की बात करें तो यहाँ पे ए एफ पी लेंस में आपको बहुत ही बढ़िया पिक्चर क्वालिटी मिलता है Nikon A F seventy two three hundred M M lens से। तो यहाँ पे picture quality, sharpness, background blur, colour, auto focus ये सब मामले में Nikon A F P seventy two three hundred M M lens बहुत ही बढ़िया है A F seventy two three hundred M M lens से। तो यहाँ पे मैं इमेज का ज़्यादा Technical Details में नहीं जा रहा हूँ, मैंने दोनों लेंस से खींचा गया कुछ फोटोज़ का गूगल ड्राइव लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिए है, अगर आप चाहे तो वहाँ पे जाके डाउनलोड करके दोनों लेंस का पिक्चर क्वालिटी देख सकते हैं। तो अब मेन चीज़ ये है आपको कौन सा लेंस लेना चाहिए।
तो यहाँ पे A F P seventy two three hundred M M का जो लिमिटेशन है ये सब डी एक्स बॉडी पे सपोर्ट नहीं करता है। तो अगर ये लेंस आपके Nikon बॉडी में सपोर्ट करता है तो आपको definitely A F P seventy two three hundred M M lens लेना चाहिए, क्योंकि इस बजट में इससे बेहतर टेलीफोटो लेंस Nikon में आपको नहीं मिलेगा। तो दोस्तों अगर आपका वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी या बर्डिंग्स का शौक है तो आपको डेफिनेटली Nikon का A F P seventy two three hundred M M lens लेना चाहिए, क्योंकि इसका ऑटो फोकस बहुत ही फास्ट होता है और आप इस लेंस के साथ बर्ड्स को उड़ते हुए कैप्चर कर पाएंगे। आप पोर्ट्रेट्स या कैंडिड फोटोग्राफी के लिए भी ये लेंस खरीद सकते हैं, क्योंकि इसमें बहुत ही बढ़िया बैकग्राउंड ब्लर या बोके आपको मिलता है। और आप स्पोर्ट्स फोटोग्राफी के लिए भी ये लेंस खरीद सकते हैं। अगर आपका वीडियोग्राफी का शौक है तो आपको डेफिनेटली ये लेंस खरीदना चाहिए, क्योंकि इस लेंस में आपको VR मिल जाता है, तो आपको यहाँ पे स्मूथ वीडियो रिकॉर्डिंग का एक्सपीरियंस मिल जाएगा। और यहाँ पे दूसरी तरफ Nikon का A F seventy two three hundred M M का जो लेंस है वो भी आप खरीद सकते हैं अगर आपका बजट कम है। ये लेंस भी बहुत ही शार्प है और ये लेंस भी आपको बढ़िया पिक्चर क्वालिटी देता है डे लाइट्स में, मगर इस लेंस में आपको VR नहीं मिलता है, तो ट्राइपॉड यूज़ करना बहुत ही ज़रूरी होता है वीडियो रिकॉर्डिंग्स या फोटोशूट के लिए। तो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो? अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर कर दीजिए, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे और भी ऐसा वीडियो बनाने में मोटिवेट करता है। और अगर आप इस चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। दोस्तों अगर आपका कोई सवाल है तो आप नीचे कमेंट में कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। अगर आप चाहे तो मुझे फेसबुक पे भी कांटेक्ट कर सकते हैं, मेरा फेसबुक का लिंक चैनल के अबाउट सेक्शन में दिया हुआ है और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता है किसी और वीडियो में।